Hello, welcome to abhimanu IAS. My name is M S Hussain और आज हमारे साथ है विश्वनाथ माथुर, जिन्होंने एचसीएस एग्जीक्यूटिव पोस्ट को सिक्योर किया है हरियाणा सिविल सर्विसेज एग्जाम में। तो आज हम इनसे जानेंगे कि एक स्टूडेंट से एक ऑफिसर बनने की क्या जर्नी रही इनकी, प्रीलिम्स के लिए क्या स्ट्रेटेजी बनाया इन्होंने, मेंस के लिए क्या स्ट्रेटेजी थी और इंटरव्यू की जो प्रिपरेशन किया वो किस टाइप से इन्होंने किया। तो सारे सब कुछ आज इनसे जानेंगे। सबसे पहले मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा पूरे अभिमन्यु टीम के तरफ से इनको। Congratulations Vishwanath.
Thank you so much sir. पूरे अभिमन्यु टीम को बहुत बहुत धन्यवाद और बधाई आपको भी कि आपकी मेहनत का बड़ा सहारा मुझे मिला और मैं ये जो छोटी मोटी सफलता है वो मैं मतलब अचीव कर पाया।
Thank you
बहुत बहुत धन्यवाद sir.
ji, thank you. सबसे पहले तो ये बताइए कि जब आपने रिजल्ट देखा, ठीक है, और कि पता चला था कि मार्क्स आ गया है, ठीक है, और फर्स्ट टाइम जब आपका रिएक्शन था, आपका और आपकी फैमिली का क्या रिएक्शन था उस टाइम?
हाँ जी। <laughs> सर एक्चुअली मेरी मतलब मैं पिछले कुछ सालों से लगातार मेहनत कर रहा था, तो मेरा फर्स्ट रिएक्शन यही था कि मेरे आंसू आ गए थे सर।
जी जी जी। इमोशनल।
खुशी के आंसू थे, रो भी नहीं पा रहा था मैं।
जी
और पूरा परिवार बहुत खुश था सर।
जी।
मतलब वर्थ इट है सर, जो हम मेहनत करते हैं वो वर्थ इट है सर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी सर।
तो कुछ अपने बारे में बताइए विश्वनाथ कि आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है?
ठीक है सर। सर मैं वैसे हरियाणा के एक गांव में, अ, जींद डिस्ट्रिक्ट में दनौदा कलां गांव में अ, पला बड़ा हूँ।
जी
वहीं मैंने अपने गांव के ही प्राथमिक पाठशाला में मैंने प्राइमरी एजुकेशन ली है। उसके बाद जवाहर नवोदय विद्यालय खोंगा कोठी में मैंने सिक्स से ट्वेल्थ तक की पढ़ाई की है।
जी
उसके बाद मैं ग्रेजुएशन मैंने सेंट स्टीफेंस कॉलेज दिल्ली से की है सर।
जी
2014 में मैंने ग्रेजुएशन करने के बाद फिर मैंने कैंपस लॉ सेंटर से एलएलबी की है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से ही।
जी
उसके बाद मैं थोड़े टाइम मैंने थोड़े टाइम तक मैंने प्रैक्टिस की है हाई कोर्ट दिल्ली में।
जी
फिर मैं यहाँ आ गया था चंडीगढ़, और मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में मैंने एमए करने के बाद मैं अभी यूजीसी रिसर्च स्कॉलर हूँ मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में हिस्ट्री डिपार्टमेंट।
जी जी जी
जी सर।
जी। तो आप जी
और हाँ जी, हाँ जी।
जी जी बोलिए, कोई बात
इसके अलावा तो सर नॉर्मल मतलब एक्टिव रहे हैं, छोटे मोटे एक्टिविटीज, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, क्योंकि सिर्फ पढ़ाई फिर वो इंसान का थोड़ा सा माइंड उतना फ्रेश रह नहीं पाता है, तो छोटी मोटी कुछ ना कुछ एक्टिविटीज मैं करता रहा हूँ।
नहीं। जी।
अ, आप जैसे एससीएस की प्रिपरेशन के साथ साथ कोई जॉब भी कर रहे थे या फिर सिर्फ प्रिपरेशन ही कर रहे थे?
पहले मैंने प्रिपरे-, अ, मैंने, अ, 2017 में मैंने शुरू में जॉब की थी कुछ टाइम, बट उसके बाद मैं, अ, फुल टाइम मैंने स-, इसको, अ, प्रिपरेशन को डेडिकेट कर दिया था।
जी।
बट मैं हिस्ट्री डिपार्टमेंट में रिसर्च स्कॉलर हूँ, तो वो भी मतलब एक टाइम कंज्यूमिंग चीज होती है।
जी। जी।
तो अल्टीमेटली मैंने वही सोचा कि ऐसा नहीं है कि प्रिपरेशन करते हुए आप कुछ नहीं कर सकते, अ, जॉब करते हुए प्रिपेयर, प्रिपेयर कर सकते हो और प्रिपरेशन करते हुए भी आप जॉब कर सकते हो।
जी जी। जी।
इनफैक्ट एक दूसरे के हेल्पफुल रहती हैं ये दो चीजें, कॉम्प्लीमेंट्री होती हैं सर, मुझे ये लगता है।
जी जी जी। जी।
बाकी
तो फिर आपने टाइम मैनेजमेंट कैसे किया कि बहुत सारे जैसे एक तो आप बोल रहे थे कि जहाँ पे आप काम कर रहे थे अ, मतलब स्कॉलरशिप में, तो वहाँ पे भी अ, आपके टाइम कंज्यूमिंग था, वहाँ पे भी टाइम लग रहा था, उसके बाद साथ साथ आपने एचसीएस की भी प्रिपरेशन कर रहे थे, तो उसको कैसे मैनेज किया था, टाइम मैनेजमेंट कैसे किया था आपने?
सर सबसे टाइम मैनेजमेंट सबसे इम्पोर्टेंट चीज है सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन के लिए, जो मुझे लगता है पर्सनली।
जी।
अ, मैंने अपना एक पर्सनल सिक्स टेन का फॉर्मूला निकाला था कि मैं छह घंटे किसी और काम में डालूँगा और दस घंटे मैं सिर्फ सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन के लिए दूँगा।
जी।
बट जब एग्जाम नजदीक होंगे तो वो छह घंटे भी मैं इसके लिए ले आऊँगा।
जी।
मैंने ये पर्सनली अपना सिक्स टेन का फॉर्मूला निकाला था।
जी जी।
तो छह घंटे में जोड़ के एग्जाम टाइम में फिर फुल टाइम में डेडिकेट कर देता था, यहीं लाइब्रेरी में ही होता था सर।
जी। और अगर हम लोग बात करें कि एससीएस में प्रीलिम्स की, प्रीलिम्स में आपके जीएस पेपर है, सीसेट पेपर है, तो दोनों के लिए क्या स्ट्रेटेजी रही आपकी और कितना कितना टाइम आपने दिया जीएस के लिए, सीसेट के लिए?
जी हाँ जी। जैसे सर, अ, मतलब स्ट्रेटजी के हिसाब से अगर हम देखें, अभी जैसे नेक्स्ट, अ, नोटिफिकेशन आ चुकी है, तो I think हमारा फर्स्ट टारगेट अभी with in twenty, with in twenty five days हमारा टारगेट रहना चाहिए कि हम, अ, सी को खत्म करें और ऑप्शनल के, का थोड़ा-थोड़ा देखते हुए हम जीएस पे फोकस करना शुरू कर दें।
जी।
लेकिन जैसे ही मतलब नोटिफिकेशन मतलब फॉर्म, अ, के लास्ट डेट तक आने आने पे हो, तब तक हमारा सी सेट खत्म हो जाना चाहिए, ऑप्शनल साइड में हो जाना चाहिए और एकदम जीएस पे लग जाना चाहिए।
जी।
सी सेट का फिर हम वो कर सकते हैं कि हर रोज, अ, एक पेपर कर रहे हैं या आधा पेपर कर रहे हैं, लेकिन, अ, सी सेट बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि मैं पर्सनली मतलब मुझे लगता था कि मैं मैथ्स ठीक ठाक स्टूडेंट हूँ, अच्छा खासा स्टूडेंट हूँ, अ, बट मेरे जो, अ, ये जो कैंसिल हो गया था HCS Prelims, उसमें सर मेरे, अ, काफी अच्छे मार्क्स थे इसमें सी सेट में, बट जो अभी क्लियर हुआ है उसमें क्योंकि पेपर थोड़ा टफ था तो मार्क्स उतने अच्छे नहीं थे।
जी। जी।
और ये ट्रेंड भी बन रहा है कि जो सी सेट का जो पेपर होता है वो क्वालिफाइंग भले ही होता है, बट उसकी क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो रही है पिछले टाइम से, तो उस पर फोकस अभी से रखने की जरूरत है।
जी।
और मैं सब अगर नए एस्पिरेंट्स जो हैं मैं उनको यही बोलूंगा कि आप विद इन 20-25 डेज उस पे हर मैथ्स का, रीजनिंग का, इंग्लिश के एक एक दो दो टॉपिक आप अगर हर रोज अभी करोगे तो वो 20-25 दिन में आपका ऐसा हो जाएगा कि आप आराम से क्रैक कर सकोगे।
हम्म,
फिर वो है कि जब एग्जाम पास में होता है तब हम सी सेट पे इतना फोकस कर भी नहीं पाते, और मुझे लगता है कि उस टाइम हमें हमारा फोकस मेनली रखना भी जीएस पे ही चाहिए। तो अभी अगर जल्दी कर दें तो बेटर रहेगा वो मेरे हिसाब से।
जी। जी। हाँ जी। और अगर हम लोग मेंस की अगर तैयारी के बारे में बात करें कि मेंस की, की पेपर जैसे ऑप्शनल हो गया, उसके बाद फिर जीएस पेपर हो गए, उसके बाद फिर आंसर राइटिंग हो गया, तो उसके लिए क्या स्ट्रेटजी थी आपकी?
जी सर, मेंस जो है वो बहुत वर्सेटाइल पेपर है और वो टाइम कंज्यूमिंग भी है और एनर्जी भी बहुत कंज्यूम करते हैं।
हम्म।
तो उसमें मैं यही कहना चाहूंगा कि उसमें हिंदी इंग्लिश का जो दो पोर्शन है, जैसे ही हमारा प्रीलिम्स खत्म होता है उसी टाइम हमें हिंदी इंग्लिश पे एकदम से फो- ज्यादा मतलब फोकस करना चाहिए, एकदम जैसे ही खत्म होते हैं, क्योंकि जो जीएस के पेपर होते हैं वो काफी हद तक करंट अफेयर्स बेस्ड भी होते हैं और वो बिल्कुल पेपर के पास के करंट अफेयर्स तक पे भी बेस्ड हो सकते हैं।
हम्म। जी।
तो हमें शुरू में ज्यादा टाइम हिंदी इंग्लिश पे डाइवर्ट करना चाहिए, उनको डेडिकेट करना चाहिए, क्योंकि वो थोड़े स्टैटिक हैं।
जी। जी।
और शुरू में ही हमें एकदम ऑप्शनल को खत्म कर देना चाहिए। तो मैं पर्सनली ये सोचूंगा कि हम हर रोज जीएस का थोड़ा पढ़ें, बट शुरू में विद इन एक डेढ़ महीने ऑप्शनल और हिंदी इंग्लिश को करें और फिर जीएस को साथ साथ, क्योंकि करंट अफेयर्स हिस्ट्री ये सब साथ साथ करते रहें।
जी। जी।
जी सर।
जी। और अगर हम लोग बात करें अ, जैसे एग्जाम में लेंदी पेपर बहुत आया था इस बार भी, एस सी एस, ठीक है, तो उसको तीन घंटे में खत्म करना, तो उसके लिए कैसे, मतलब कैसे एक तो एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट करना, उसके बाद फिर अगर प्रैक्टिस भी करें तो किस टाइप से किया जा सकता है उसको?
हाँ जी, हाँ जी सर। हाँ। अ, सर वो प्रैक्टिस के बिना वो थोड़ी मुश्किल होगी, और मेरे लिए एडवांटेज की चीज ये रही कि जब हमारे एचसीएस के मेंस थे उससे एक महीने पहले ही मेरे यूपीएससी के भी मेंस थे, तो उसमें मैंने अच्छा सा था, बट जो एचसीएस की रिक्वायरमेंट थी वो यूपीएससी से कहीं ज्यादा रिक्वायरमेंट थी।
हम्म,
एचसीएस के लिए और ज्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट्स देने पड़े थे, क्योंकि अल्टीमेटली अगर वैसे ये कोई क्राइटेरिया नहीं है, बट अगर हम पेजेस देखें तो हमें एचसीएस मेंस में 86 पेजेस पर पेपर मिले थे, we were suppose to write.
तो हम 86 पेजेस तो चलो अगर ना भी लिखें तो काम चल जाएगा, लेकिन फिर भी हमें मैक्सिमम लिखना था उसमें। तो यही है कि हम ये देखें कि जो 180 मिनट्स होते हैं हमारे पास पेपर के, और पाँच मिनट उसमें से भी हमें निकालने पड़ेंगे, क्योंकि पाँच मिनट कुछ पेपर में वो फिल करना और करना, ये तो पाँच मिनट वो लग जाते हैं।
जी।
तो 175 मार्क्स मिनट्स को और हम मार्क्स से अगर डिवाइड करें तो वो फिर हमारे माइंड में एक सेट हो जाती है कि चीज कि ये इतने मार्क्स का है तो ये इतने मिनट में अटेम्प्ट करना है।
जी।
तो वो चीज हेल्पफुल रहती है, वो हमारे माइंड को और हमारे हाथों को भी कहीं ना कहीं वो कंट्रोल करती है चीज, मुझे जो लगता है।
जी। जी।
बट प्रैक्टिस बहुत जरूरी है सर। शुरू में अगर हमने प्रैक्टिस कर रखी है तो फिर वो और जल्दी हो जाते हैं आंसर, और प्रैक्टिस अगर कर रखी है तो आंसर की क्वालिटी भी अच्छी रहती है, क्योंकि अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो वो फिर आंसर हम लिखेंगे, वो ऐसा नहीं है कि हम लिख नहीं पाएंगे, लिख लेंगे, लेकिन उसकी क्वालिटी उतनी नहीं रहेगी।
जी।
और हमारे आगे पीछे वालों ने अगर बेटर आंसर लिखे हैं तो ऑब्वियसली वो हमसे ज्यादा मार्क्स डिजर्व करते हैं। तो वो वही है कि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस जरूरी है, और हो सके तो कोई ना कोई टेस्ट सीरीज जरूर ले।
जी बिल्कुल। जी। जी।
जी सर।
और अगर हम लोग बात करें इंटरव्यू प्रिपरेशन की, तो इंटरव्यू प्रिपरेशन क्योंकि आपको बहुत कम टाइम मिला था आपके इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए भी, ठीक है, अगर सिर्फ टाइम देखें, गैप देखें तो बहुत कम था, तो उस टाइम में आपने किस टाइप से प्रिपरेशन की?
सर वैसे इंटरव्यू का जैसे जैसे वो जो उसमें एग्जैक्ट टर्मिनोलॉजी भी है, पर्सनैलिटी टेस्ट।
जी।
अल्टीमेटली जो इंटरव्यू होता है वो एक पर्सनैलिटी टेस्ट होता है।
जी।
वो बेसिकली हमारी पर्सनैलिटी टेस्ट करते हैं कि how we have grown up, what we have learned throughout our lives, तो इस तरीके से। बट इंटरव्यू के लिए मैं आपका बहुत बहुत पर्सनली धन्यवाद देना चाहूंगा। पूरी टीम मेरी बहुत ही हेल्प की, तो मैं सर के पास आया था, उन्होंने मेरा मॉक भी लिया था। तो जैसे जैसे हम अ, करते हैं उसमें हमारा पर्सनल की हम अ, नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, मदर फादर का नेम क्या है, उनका मीनिंग क्या है, फिर हमारी स्कूलिंग पे हम आते हैं, हमारे जो हमने आज तक पढ़ाई की है ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, अगर एलएलबी की है उससे रिलेटेड, तो सारी चीजें वही सब पूछी जाती हैं जो हमारे में बायोडेटा में होती हैं, हॉबीज वगैरह से रिलेटेड।
जी। जी।
तो मैं यही कहूंगा कि पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए अभी से स्टूडेंट्स को ज्यादा वरी करने की जरूरत नहीं है। टीम अभिमन्यु जैसी मजबूत टीम हेल्प करेंगे हमारी।
जी। जी।
तो I think अभी मैं मेनली फोकस रखना चाहिए मेंस पे और प्रीलिम्स पे सर।
जी। जी। ऐसा कोई इंसिडेंट जो आपने इंटरव्यू जब देने गए थे वहाँ पे कुछ इंसिडेंट हुआ हो जो आप शेयर करना चाहो हमारे साथ?
जी सर।
सर लकीली मेरा इंटरव्यू बहुत अच्छा गया, मतलब मैं प्रिपेयर्ड था अच्छे से I would say, but मेरी ये किस्मत भी थी, मतलब आप सब लोगों का आशीर्वाद था, आप सब लोगों की मेहनत मेरे साथ थी, तो मैं अच्छे से प्रिपेयर्ड था।
जी।
बहुत लाइट माहौल में मेरा इंटरव्यू रहा। वैसे मेरी मतलब मुझे लगता है कि मैं हूँ थोड़ा कि मैं ज्यादा सीरियस, मतलब सीरियस होके भी अगर कोई मुझे थोड़ा सा अगर पिंच दे दे तो मैं उसमें ह्यूमर ढूंढने की कोशिश करता हूँ ताकि माहौल लाइट रहे।
जी। जी।
बट इंटरव्यू पैनल मुझसे भी ज्यादा लाइट था, तो मेरे लिए वो बहुत अच्छी चीज रही कि मेरा इंटरव्यू काफी देर चला और मुझे ग्रिल भी बहुत किया गया और पूछे भी बहुत डाइवर्स रेंज के क्वेश्चन पूछे गए, लॉ के, इकोनॉमी के, हिस्ट्री के, मेरे रिसर्च से रिलेटेड, हरियाणा से रिलेटेड, इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड, क्लाइमेट चेंज से related.
जी। जी।
I would say almost every topic was touched in my interview.
जी।
लेकिन किस्मत वही थी कि लाइट माहौल था और मैं प्रिपेयर्ड था, तो वो इजीली आंसर निकलते रहे।
जी। अ, जैसे कि आप लोगों को पत, आपको पता ही है कि 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है, ठीक है, और बहुत सारे एस्पिरेंट्स अभी इस बार अटेम्प्ट देने वाले हैं। बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे भी हैं जो इंटरव्यू भी दिया जिन्होंने, उसके बाद भी उनका नहीं हुआ, लेकिन फिर से इस साल देने वाले हैं, तो उनके लिए अगर कुछ मैसेज आप देना चाहो।
यस सर। सबसे पहले तो सर मैं ये कहना चाहूंगा, जो बिगिनर्स हैं और जो वेटरन्स हैं दोनों के लिए ही सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो मुझे लगती है वो है हमारा, हमारा बिहेवियर।
जी। जी।
हम अपने व्यवहार से, हम अपने बिहेवियर से, हम अपने वर्ड से किसी भी इंसान को, किसी भी और जीव को दुखी ना करें। अगर हम उन्हें सुख नहीं दे सकते तो वो अलग बात है, लेकिन हम किसी को दुखी ना करें। ये बात मुझे लगता है ये प्रिपरेशन के लिए भी और इन जनरल भी हर इंसान के लिए बहुत जरूरी है।
जी।
वो सिर्फ ये मतलब साधु महात्माओं वाली बात नहीं है, इससे हमारी मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी रहती है और इससे जो हमारा responsibility towards society, responsibility towards nation, ये सब चीजें हमारे माइंड में बिल्कुल सीधी रहती हैं कि हम और चीजों पे सोचने की ज्यादा जरूरत नहीं होती है।
हम्म।
बट उसके अलावा अ, हमें एक कोई भी एक टारगेट अपने माइंड में रख के उसके लिए कंटिन्यूअस एफर्ट्स देने की जरूरत होती है।
जी।
बचपन से हमारे माँ बाप हमारे साथ जैसे करते आए हैं इसमें सिखाने के लिए, हम सीखते भी आए हैं, वो कंटिन्यूअस का ही नतीजा है। और अगर हम यहाँ तक पहुंचे हैं तो ऑब्वियसली we deserve it. तो सर मैं भी पर्सनली मैंने यूपीएससी के कई अटेम्प्ट्स दिए हैं, मैं फेल भी हुआ हूँ, एचसीएस में भी पिछली बार मेरे थोड़े कम मार्क्स रह गए थे, बट मेरा वही था कि हर फेलियर को अगली बार और ज्यादा मेहनत करके उसको टैकल करना है सर।
जी। जी। जी बिल्कुल।
ये मेरी पर्सनल स्ट्रेटजी कि मेहनत को आप बीट नहीं कर सकते, कहीं ना कहीं मेहनत आपको पे करेगी। आप अगर किसी चीज में अपना वन हंड्रेड हंड्रेड परसेंट दे रहे हो, अपनी बॉडी का, अपने माइंड का, अपनी फैमिली के टाइम का, सब कुछ अगर दे रहे हो, तो फिर वो सारी चीजें वो भी आपका सपोर्ट करती हैं।
जी
आप जैसे लोग, मुझे लगता है कि मेरी हेल्प इसलिए की था क्योंकि मैं मेहनत कर रहा था।
बिल्कुल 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 सही बात।
तो वही है सर, मेहनत का कोई जवाब नहीं है सर।
बिल्कुल।
सर तो पर्सनली हर एक की पढ़ने लिखने की स्ट्रेटजी अलग हो सकती है।
जी।
कुछ लोग दो घंटे पढ़ के फिर ब्रेक लेके, फिर दो घंटे पढ़ के ब्रेक लेके ऐसे रख स्ट्रेटजी रखते हैं।
जी।
मेरी स्ट्रेटजी ये रही है कि कोई एक टॉपिक लो, उसको खत्म करो, फिर उसको बुक को थोड़ी देर के लिए बंद करके टॉपिक के बारे में सोचते हुए थोड़ा आसपास घूमो, चाय पियो, कुछ और एक दो फ्रेंड से बात करो, फिर वापस आके बैठो, टॉपिक लो। स्ट्रेटजी थोड़ी वाइज रही है, कुछ लोगों की आवर वाइज होती है, वो स्ट्रेटजी कुछ भी डिफर कर सकती है। बट अल्टीमेट जो चीज है वो ये है कि हमें सिलेबस विद इन टाइम हमें खत्म करना है और उसको रिवाइज भी करना है और फिर सेकंड टाइम भी रिवाइज करना है।
जी। जी।
और अगर कोई चीजें मिस हो जाती हैं तो हम ज्यादा वरी करने की जरूरत नहीं है।
जी। जी।
वो हमसे हमारा बेस्ट मांग रहे हैं, ये नहीं बोल रहे कि आपको चार रिवीजन आठ रिवीजन करके देने हैं।
जी।
वो हमसे हमारा बेस्ट मांग रहे हैं, जितना हम कर सकते हैं करें, बट वरी करने की ऐसी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत बड़ा पेपर होता है।
जी।
हो सकता है कुछ चीजें हम बार बार करें वो पेपर में ना पूछी जाएं, और हो सकता है कुछ जो चीज हम एक दो बार ही करें वो पेपर में पूछी जाएं, बट अल्टीमेटली अगर हमने मेहनत की है तो वो हमारे पेपर में दिख जाता है सर। जी सर.
जी। थैंक यू विश्वनाथ, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, बहुत ही अ, अ, अच्छा इनपुट भी दिया आपने।
Thank you sir.
अब आने वाले इंस्पो- अ, जो भी स्टूडेंट है, जो एस्पिरेंट्स हैं, उनको बहुत काम आएंगे उनको भी। And congratulations once again and best of wishes for your future.
Thank you sir, thank you so much. कि मैं आपको आज <laughs> मैं अभी I am so sorry, मैं अभी आ नहीं पा रहा हूँ। जब भी मुझे टाइम लगेगा मैं चंडीगढ़ में आऊंगा, आप लोग से पर्सनली मैं आगे आऊंगा।
जी
आई एम रियली थैंकफुल, आप लोग बिल्कुल बहुत उस टाइम मेरी हेल्प की है जब मुझे, तो I think I will try to do whatever I can for you.
बिल्कुल बिल्कुल। Thank you, thank you.
Thank you sir, thank you so much.
Okay.